नमस्कार मैं प्रिति और आप देख रहे हैं वी एक्सपर्ट न्यूज आई नज़र डालते हैं खबरों पर इस मृते रानी पर भड़के राबर्ट वाज्रा राबर्ट वाज्रा बोले विजेपी करेगी एवियंस एक खेल पर यह है क्योंकि मैं देश के लोगों के लिए हमेशा निकलता हूँ लोगों के बीच में रहता हूँ मैंने 1999 से वहां प्रशार किया लोगों के बीच में रहा और 2004 में भारी भूमेंट से सुनिया जी को जटा करा है वहां के लोग हमेशा चाहते हैं कि मैं उनके साथ उनके छेतर में आऊं और जो समिति रानी जी जो सांसद है वाँ की वो जो बादे किये थे वो पूरे नहीं किये उनको लगा है कि जब भी समिति रानी जी ने सांसद में मेरा नाम इस्तमाल किया वो बेवनिया था कोई आरोप जो लगाए वो उसको प्रूब नहीं कर पाए और वो हमेशा मैंने उनको चैलेंज भी कि आपने सोशल मीडिया के दवारा मैंने बोला कि अगर कुछ भी गलत होता है अगर मैं किसी वक्ति से मिलता हूं तो वो आरोप को प्रू चाहते हैं और यह बदलाव का समय है और वो देख रहे हैं राहुल और प्यांका की जितनी मेहनत हैं वो उसको समझ रहे हैं और वो बदलाव है और वो गांधी परिवार के साथ है क्या लग रहे है कि यूपी में किस तरह का रिस्पॉंस मिले जरूर अच्छा मिलेगा पढ़िया और जैसे यह इनी और जो अलग अलग दुर्पयों होता है यह दिंसियों का उससे लोगों को छुटकारा चाहिए अच्छा मेंने फैस्टों को लेकर लगाता है अब तो सर्षार कानून को आगया है बात दुआरा देखे यह इन लोग का प्रशार करने का तरीका है जो असल मुद्दे है उसकी बात नहीं करेंगे गेरोजगारी महिला की सुरक्षा और इनकी बात नहीं करते किसानों की बा चाहरे आप जो लोगों के असल मुद्दे है उसकी बात करिये उसमें देखो कि उनके लिए उसकी बात करें यह अलग अलग बात करें और राजडीती और यह विलकुल गलत तरीका है झाल क्षा यह जो इवीए मैं बोस्का यह गलत दुर्पयों करेंगे मुझे पका है